आज की इस वीडियो में हम अपने जो दूसरे प्रधानमंत्री थे यानी कि lal bahadur shastri, इनसे हम दो ऐसी अनमोल चीज़ें सीखने वाले हैं ना जो आपके लाइफ में बहुत काम देंगे। ठीक, तो आइए शुरू करते हैं। इनकी लाइफ की दो ऐसी इंसिडेंट हैं जो हर व्यक्ति को याद रखनी चाहिए। हमारे प्रथम प्रधानमंत्री थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, आप सभी जानते हैं। सेकंड कौन थे? lal bahadur shastri. ठीक, ये lal bahadur shastri जिनके पिता बचपन में गुजर गए थे, बचपन में ये अनाथ थे। देखिए, हम सभी जानते हैं कि महात्मा गांधी का जो जन्मदिन हुआ था वो सेकेंड अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर में हुआ था। ठीक, और इसी दिन सेकेंड अक्टूबर के ही दिन हमारे एक महान व्यक्ति जन्म लिए थे। वो कौन थे? हमारे दूसरे प्रधानमंत्री lal bahadur shastri. इन्हें मरणोपरांत यानी कि मरने के बाद भारत रत्न मिला, जो कि भारत का सर्व सबसे सम्मानित पुरस्कार भी होता है। ठीक, तो वो सारा चीज हम जानेंगे कि इन्हें कब दिया गया और क्यों दिया गया। देखिए, हम सभी जानते हैं ये महात्मा गांधी के बारे में, बताने की जरूरत नहीं, इसलिए राष्ट्रपिता कहा जाता है। और सेकंड थे हमारे जो प्रधानमंत्री, वो है ये, पहले थे नेहरू और सेकंड में ये। ठीक, तो देखिए पहला इंसिडेंट क्या है, पहली घटना इनसे जुड़ी। एक बार जो है हमारे Shastri ji अपने जब बचपन था तब दोस्तों के साथ स्कूल गए थे और आते वक्त स्कूल से वे क्या कर रहे थे, आम का एक बगीचा था वहाँ पे चले गए और अपने दोस्तों के साथ आम करके चोरी करने घुस गए। देखिए ये दीवार है, दीवार फांद के चोरी करने घुस गए। तो ये दीवार के सामने सिर्फ देख दे रहे थे, ठीक, चोरी नहीं कर रहे थे, ये सिर्फ देख दे रहे थे। लेकिन कहते हैं ना कि जैसा दोस्त रहेगा वैसा ही आपका हो जाएगा नाम। तो उनके दोस्त जब चोरी करते करते चले गए, सब भाग गए। जब आया बगीचे का मालिक आया पकड़ने के लिए, पकड़ो कौन है चोरी कर रहा है, तब ये भाग नहीं पाए, ठीक ना, और सभी बच्चे भाग गए जबकि lal bahadur shastri पकड़े गए ये, ठीक। तब ये कहें जो जिनका पेड़ था वो बोले कि बेटा बताओ तुम्हारे पिता का नाम क्या है, आज मैं तुम्हारे पिता के पास जाऊंगा। तब ये क्या बोले कि मेरे तो पिता ही नहीं है। क्या बोले? मेरे तो पिता ही नहीं है। तब इन्होंने एक बात बोली, ये ठीक ना, जो बगीचे वाले हैं, ये एक बात बोली जो इनके पूरे अंदर तक समा गई, हमारे Shastri ji के अंदर को, जीवन को एक चेंजिंग लाइफ दे दी। क्या बात बोले थे? वो बात बोली थी कि जब तुम्हारा पिता नहीं है तब तुम्हें तो और संभल के रहना चाहिए और अनुशासन के साथ रहना चाहिए। उनके पिता हैं वो तो काम चला लेंगे, लेकिन तुम्हारे पिता नहीं है, तुम्हें तो और अनुशासन में रहना चाहिए। ठीक यही बात हमें यहाँ से सीखनी चाहिए कि वे लोग जो जिनके पापा कुछ ना कुछ तो बड़े आदमी हैं, उन्हें तो काम चल ही जाएगा, लेकिन जो गरीब घर के हैं या मध्यम वर्ग के हैं उन्हें तो संभलना ही पड़ेगा। ये हमें यहाँ से सीख लेनी चाहिए।
ठीक ना। तो गरीब घर के बच्चे और मध्यम वर्ग के बच्चे या फिर सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे विशेष रूप से ध्यान दें कि मेरा काम नहीं चलेगा। अगर हम इसी तरह बहानेबाज भागेंगे इसके दोस्तों की तरह तो काम नहीं चलेगा। हमें Shastri Ji की तरह अनुशासन में रहना चाहिए। इनके डिसिप्लिन को कौन नहीं जानता है, Shastri Ji कितना डिसिप्लिन में रहते थे, ठीक ना। अब दूसरा इंसिडेंट, Shastri Ji मालूम ही होगा कि ये सीधे साधे लोग थे, बहुत शरीफ कहे जाते थे, एकदम प्रधानमंत्री समझ रहे हैं, पीएम बनने के बावजूद भी ये अपने पुराने वस्त्र को ही पहनते थे। ज़्यादा कोई फैशन वाला चीज़ नहीं, ना ही कोई इन्हें विलासिता वाली कोई भी चीज़ पसंद नहीं थी जिससे देश का एक भी रुपया बर्बाद हो, ठीक। ये पुराने पुराने कपड़े पहना करते थे। सेकेंड दूसरा इंसिडेंट क्या है कि एक बार जब उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में भारत पाकिस्तान युद्ध हो रहा था, ठीक, भारत और पाकिस्तान युद्ध हो रहा था उन्नीस सौ पैंसठ में, तब क्या हुआ था, यहाँ पे बताया जा रहा in 1965 India had war with Pakistan. जब पाकिस्तान के साथ युद्ध हो रहा था तब हमारे देश में खाद्य संकट आई, food crisis, ठीक, खाद्य संकट आई। तब हमारे ये जो प्रधानमंत्री जी थे, ठीक ना, पूर्व प्रधानमंत्री, इन्होंने एक ऐसा दिमाग लगाया जिससे कि हमारे देश की खाद्य संकट को टाल गया, ठीक ना, वो टल गई। किस प्रकार टल गई? इन्होंने वो बोला कि चलो लड़ाई छोड़ना नहीं है, लड़ाई उन्नीस सौ पैंसठ की लड़ाई हम लोग जीते थे। आपको मालूम होगा कि भारत उन्नीस सौ पैंसठ की प्रथम लड़ाई थी भारत पाकिस्तान, और ये युद्ध भी जीते थे इनके कारण, ठीक ना, इनके माइंड के कारण, ये माइंड के कारण। ये क्या किए, ये बोले कि ठीक है हम लोग लड़ाई रेगुलरली रखेंगे, कंटिन्यूटी, ठीक, साथ ही आपको क्या करना है कि पूरे देश में एक दिन का उपवास रखा जाए। इससे क्या होगा कि पूरा एक वर्ष, पूरा एक दिन पूरे भारत के लोग अगर उपवास रहेंगे तो कितना सारा अनाज बचेगा, बचेगा ना, बस वही अनाज को जो काम में लगा देना है, सेना में वितरित कर देना है, ठीक, और हमारे देश के जो खाद्य संकट है वो टल गई और इस प्रकार हम युद्ध भी जीत गए हैं, ठीक। तो देखिए जो अच्छे लोग होते हैं ना उनसे हमें सीखना चाहिए, कुछ बातें सीखनी चाहिए। आप जैसे ही भले और प्रधानमंत्री का आपको भावनाओं में नहीं याद आते होंगे, लेकिन lal bahadur shastri का जैसे ही आपको याद आता होगा, एकदम सीधा साधा सिंपल आदमी, ईमानदार आदमी, एक मन में हमारी छवि बन जाती है। तो ऐसे लोगों को दिल से प्रणाम करता हूँ। यहाँ पे मैं एक बात बताना चाहूँगा कि इन्हें जो है ना जय, और इसी दिन से, इसी दिन से ये एक नारा दिए, जय जवान जय किसान, जय जवान जय किसान, यानी कि किसान के चलते ही हमें क्या मिला है, हमें मिला किसान के चलते भोजन, और जवान के चलते क्या मिली हमें, हमें जवान के चलते फतेह मिली, यानी कि जीत मिली, ठीक है ना। इसलिए ये जय जवान और जय किसान दोनों को बोले। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि इनका जन्म बताता हूँ, सेकेंड अक्टूबर उन्नीस सौ चार ईस्वी में हुआ था, वाराणसी उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश वाराणसी में हुआ था, ठीक है ना, दो अक्टूबर उन्नीस सौ चार में, ठीक। और इनके मरणोपरांत जो डेथ हुई थी उनकी उन्नीस सौ छियासठ में हुए थे, ठीक। और उसके बाद लगभग जनवरी या फरवरी में हुई थी, मुझे कंफर्म तो याद नहीं डेथ, ठीक, इनकी होगी डेथ। उसके बाद जनवरी फरवरी में हुई और सितंबर महीने में इन्हें भारत का सबसे सम्मानित जो पुरस्कार हुआ वे दिया गया। क्या सम्मानित पुरस्कार है? भारत का सर्वोच्च सम्मानित पुरस्कार क्या है आपको मालूम ही होगा, भारत रत्न। ये भी अक्सर पूछा जाता है कि भारत रत्न मरणोपरांत सबसे पहले किन्हें दिया गया, तो आप नाम जान गए, ठीक, सारा कुछ जान गए इस बारे। देखिए क्लास फोर का चैप्टर है, लेकिन बोलते हैं ना कि किसी भी चीज़ को छोटा नहीं समझना चाहिए, वो एक चींटी को भी आप छोटा नहीं समझें, ठीक, क्योंकि गुण जो होता है ना वो किसी भी व्यक्ति में होता है, किसी भी चीज़ में होती है, उसे छोटा या बड़ा करके नहीं आंका जाता है। तो I hope कि यह वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा, दिल तक छू गया होगा, तो प्लीज़ दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। Thank you. अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा, क्योंकि जान है तो जान है, पढ़िए और अपने हक के लिए लड़िए।